हेलो फ्रेंड्स, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल Munna kitchen में। आज हम आपके लिए क्या है गोभी मटर की बहुत ही आसान और अमेजिंग रेसिपी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको हमारी वीडियो की अपडेट मिलती रहेगी। सबसे पहले हम कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक बड़ी चम्मच पीली राई को ऐड कर देंगे। अगर आपके पास पीली राई नहीं है तो आप काली राई को भी ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा कड़ी पत्ता और इसे अच्छी तरह से एक बार चला ले। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा लहसुन और मिर्ची एकदम बारीक बारीक कट करके और हम इसे अच्छे से एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। एक मिनट भुनने के बाद अब हम इसमें पाव किलो पत्ता गोभी को एकदम बारीक बारीक कट करके ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लें। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें हल्का गोल्डन कलर आने तक अच्छे से भून लेंगे। लगभग दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं गोभी में हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब हम इसमें एक बड़े आलू को बारीक बारीक कट करके ऐड कर देंगे। इसके साथ ही 100 ग्राम हरे वटाने को भी ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब हम इसे तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। तीन मिनट भुनने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। इसके साथ ही ऐड कर देंगे इसमें हम स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम वापस दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे।
दो मिनट अच्छी तरह से भूनने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा अदरक को ऐड कर देंगे। इसके साथ ही हम एक टमाटर को भी एकदम बारीक बारीक कट करके ऐड कर देंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढककर दो मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। दो मिनट हो चुका है, अब हम चेक कर लेते हैं। इसे हम एक बार अच्छी तरह से चला लेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढककर वापस से दो मिनट के लिए पका लेंगे। दो मिनट के बाद अब हम इसे वापस चेक कर लेते हैं और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ आप देख सकते हैं गोभी मटर की रेसिपी बनके अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।